रवि साहब इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे और किसी को नहीं पता था कि ये सदियों तक गाना पॉपुलर रहेगा।
सगाई हो या विदाई,
मैं के की कभी ना याद आए ससुराल में।
हर मौके के लिए मोहम्मद रफी के गाने हैं
घोड़ी पे होके सवार चला है दूल्हा यार, कमरिया में बांधे
और ऐसे हर मौके पर ये गाने ज़रूर बजते हैं।
यार बना है दूल्हा और फूल खिले हैं दिल के, और मेरी भी शादी।
लेकिन इन गानों में से अगर कोई सबसे लोकप्रिय गाना है तो वो वही गाना है जो मोहम्मद रफी ने पर्दे के पीछे से गाया और जिसे शत्रुघ्न सिन्हा ने सिनेमा के पर्दे पर गाया।
आज मेरे यार की शादी है, लगता है जैसे सारे।
हिंदुस्तान में शायद आज भी कोई शादी कंप्लीट नहीं होती है इस गाने के बगैर।
यह गाना उस समय ज़बरदस्त तरीके से लोकप्रिय हुआ और आज भी यह गाना इस कदर लोकप्रिय है कि हर बारात में लोग इस गाने पर झूमते नाचते हैं।
आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे यार की शादी है।
लेकिन क्या आपको पता है कि जब यह गाना बना तब किसी को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि यह गाना हमेशा हमेशा के लिए इतना लोकप्रिय हो जाएगा।
रवि साहब इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे और किसी को नहीं पता था कि ये सदियों तक गाना पॉपुलर रहेगा।
यही नहीं, अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा भी इस गाने पर एक्टिंग करने से उस वक्त कतरा रहे थे। यह गाना कैसे बना और कैसे इसे फिल्माया गया, इस बारे में खुद शत्रुघ्न सिन्हा ने बताया। इस गीत के बारे में मैं भावना पाठक विस्तार से बताने जा रही हूँ, आप बने रहें हमारे साथ। दोस्तों, साल 1977 में शत्रुघ्न सिन्हा, विक्रम, ज़हीरा, सुजीत कुमार, देवेन वर्मा, असित सेन और आगा की भूमिकाओं वाली फिल्म आदमी सड़क का रिलीज हुई थी। इसका निर्माण और निर्देशन देवेन गोयल ने किया था।
देवेंद्र गोयल साहब, लेट एंड ग्रेट देवेंद्र गोयल साहब की फिल्म आदमी सड़क का।
फिल्म में संगीतकार रवि ने संगीत दिया था, जबकि गाने के बोल वर्मा मलिक ने लिखे थे। फिल्म में 4 गाने रखे गए, जिसमें से सबसे लोकप्रिय यही गाना रहा।
खुशी से झूमे हैं मन, मिला सजनी को साजन।
इस गाने के अलावा मोहम्मद रफी ने टाइटल song भी गाया।
मैं हूँ आदमी सड़क का, मैं हूँ।
इस टाइटल song के 2 वर्जन हैं। मोहम्मद रफी ने एक गीत को अनुराधा पौडवाल के साथ और
दोस्ती यारी में
बुरा न मानो यार दोस्ती
दूसरे गीत को आशा भोसले जी के साथ गाया था।
वक्त बदलते देर लगे ना, वक्त बदलते।
इस फिल्म का सबसे लोकप्रिय गीत है आज मेरे यार की शादी है।
एक मासूम कली से मेरे
इस बारे में इंडियन आइडल टेलीविजन शो में शत्रुघ्न सिन्हा ने बताया कि मुझे या किसी को भी यह पता नहीं था कि यह गाना सदियों तक लोकप्रिय रहेगा।
और किसी को नहीं पता था कि ये सदियों तक गाना पॉपुलर रहेगा। आज
शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि आज भी हिंदुस्तान में शायद ही ऐसी कोई शादी होगी जो इस गाने के बगैर पूरी होती हो।
हिंदुस्तान में शायद आज भी कोई शादी कंप्लीट नहीं होती है इस गाने के बगैर।
शत्रुघ्न सिन्हा ने बताया कि इस गाने की शूटिंग करने से मैं बहुत कतरा रहा था, बहुत घबरा रहा था। उस वक्त मैं कुछ समय पहले ही मुंबई जुहू स्कीम में रहने आया था।
मैं बहुत कतरा रहा था, घबरा रहा था गाना करने से, और मैं जुहू स्कीम में मुंबई में ताज़ा ताज़ा आया था।
जब इस गाने की शूटिंग करने की बारी आई तो मुझे बहुत शर्म आ रही थी और मैं सोच रहा था कि पड़ोसी क्या सोचेंगे।
और आया था, मुझे लग रहा था कि अब पड़ोसी क्या सोचेंगे रात में कि मैं गाना गा रहा हूँ और वही एक बिहार की शादी है।
शत्रुघ्न सिन्हा बताते हैं कि जब मैं इस गाने की शूटिंग करने से हिचक रहा था तब संगीतकार रवि साहब ने मुझसे कहा कि याद रखना, यह गाना आजीवन चलेगा।
आपने कहा था याद रखना ये गाना आजीवन चलेगा। बेशक।
उनकी बात देखें सच निकली। आज अपने देश में कोई भी शादी इस गाने के बगैर पूरी नहीं होती। तो दोस्तों, आपको यह गाना कैसा लगा?
आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे यार की शादी।
आपको शादी विवाह के मौके पर गाए बजाए जाने वाले कौन से गीत सबसे अच्छे लगते हैं? यह वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। अगले वीडियो में मैं भावना फिर से फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों से जुड़ी कोई नई कहानी लेकर या जानकारी लेकर हाजिर होंगी। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।